नमस्कार। आज हम फिर से बात करने जा रहे हैं फॉरेस्ट विभाग के, झारखंड के फॉरेस्ट विभाग के मसले पर। इसमें पशुओं की क्रूरता का मसला भी सामने आया है। दरअसल हुआ यह कि कुछ दिनों पहले करीब तीन, दो, तीन दर्जन तीन दर्जन ऊंट जब्त किए थे फॉरेस्ट विभाग ने झारखंड के पाकुड़ जिले से। वहां के एक अधिकारी ने बहुत ही साहस के साथ ऊंट तस्करों के खिलाफ एक हल्ला बोल शुरू किया और उसमें करीब करीब तीस से के आसपास में तीन दर्जन करीब ऊंट उसमें उन्होंने अपने कब्जे में लिया और उन सब तस्करों के खिलाफ आरोप आरोप दायर कराया, स्थानीय पुलिस से सहयोग लेने की कोशिश की। तो इन सब मसलों पर काफी कुछ बात बढ़ी और देश भर में ये चर्चा हुई और हालात लेकिन बहुत अच्छे नहीं हैं। ऊंट, सुना कि ऊंट उसमें से नौ ऊंट मारे गए हैं। उन, उसमें हालांकि रख रखाव की बात तो नहीं कही जा रही है, लेकिन कहा जा रहा है कि क्लाइमेट के कारण, झारखंड का क्लाइमेट और ऊंट चूंकि ज्यादातर मरुस्थल इलाकों में पाए जाते हैं तो उनको वैसी जगह पर पहुंचाना अनिवार्य है, ये मसला था। लेकिन ये इससे अलग हटकर भी वो मसला अब एक और उभर रहा है कि वह अधिकारी जिसने आ, कई बार साहस करके पशु क्रूरता के खिलाफ उन्होंने कार्रवाई की और कई ऐसे मामले जो हैं बहुत चर्चित अधिकारी हैं आ, आ, अनिल सिंह, उनके बारे में मैं आपको अभी परिचय कराऊंगा। और मैं दरअसल अनिल सिंह व्यवस्था की कई कमियों के खिलाफ आवाज उठाते रहे हैं, आज से नहीं, पिछले एक दशक से तो मैं खुद भी देख रहा हूं कि अनिल सिंह काफी एक्टिव हैं और जो गड़बड़ियां खामियां होती हैं उसके खिलाफ ये आवाज उठाते हैं। हाल में उन्होंने ये कोरोना काल के दौरान उन्होंने स्थानीय कामगारों, मजदूरों, खासकर जो दैनिक वेतन भोगी होते हैं उनके लिए उन्होंने आवाज उठाई और उसके खिलाफ उन्होंने जबरदस्त अपने विभाग के साथ लड़ाई शुरू की। यहाँ तक कि कुछ मामलों में तो ये कोर्ट भी गए, अपने विभाग के खिलाफ कोर्ट गए। अब अनिल सिंह के बारे में जो खबरें आ रही हैं कि उन उनके खिलाफ अब इनका विभाग ही पिल पड़ा है, यानी मामला बहुत गंभीर हो गया है। अनिल सिंह के पूरी यहाँ तक कि उनकी नौकरी पर आन पड़ी है। लोग तो यह चर्चा तो यह भी है कि अनिल सिंह पर को किसी तरह से विभाग से निकालने, सरकारी सेवा से निकालने का प्रयास शुरू हो गया है। बहरहाल इन सब बातों पर पूरी बात इस पूरी बातचीत के लिए हमारे साथ में आज अनिल सिंह पाकुड़ से मौजूद हैं। पाकुड़ से ऑनलाइन है अनिल सिंह। तो अनिल सिंह को सबसे पहले मैं आ, स्वागत करूंगा। अनिल जी का नमस्कार, स्वागत है।
नमस्कार सर, नमस्कार।
आ, अनिल जी आ, के बारे में बहुत कुछ बताने की आपको जरूरत नहीं है। अनिल जी बहुत लंबे समय से स्ट्रगलर हैं। इनफैक्ट सच्चाई के लिए, खामियों के लिए, जो विभागीय खामियां हैं उनको उनमें सुधार लाने के लिए और कमजोर वर्ग के लिए, अब तो वो पशु क्रूरता वाला मसला भी आ गया है। तो अनिल सिंह से हम खुद जान खुद अनिल सिंह बताएंगे कि मामला हुआ क्या है, आज की स्थिति में उन पर जो कार्रवाई हो रही है वो क्या है। अनिल जी,
कार्रवाई अस, असल में जब से हम सेवा में आए हैं तो जहां कहीं भी अत्याचार और अनाचार देखते हैं तो उसके खिलाफ हम लोग कोशिश करते हैं कि विभागीय स्तर पर आ, समस्या का निदान हो जाए, ग्रीवांस का रिड्रेसल हो जाए। और यदि ग्रीवांसेज का, आम जनता के ग्रीवांसेज का, हमारे सरकारी कर्मियों के ग्रीवांसेज का निदान यदि सरकारी स्तर पर नहीं हो पाता है तो शुरू से नौकरी ज्वाइन करने के टाइम से ही हम लोगों को प्रेरित करते रहते हैं कि आप हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाइए।
हम्म।
आपको बता दें, अभी तो पता नहीं ऑन रिकॉर्ड में है कि नहीं, जब शुरू में 94 में हम ज्वाइन किए थे कोल्हान डिवीजन में, तो वहां देखते थे कि रिटायर होने के चार चार पांच पांच साल बाद तक जो हमारे वनकर्मी हैं वो ऑफिस का चक्कर लगाते रहते थे कि पेंशन नहीं मिल रहा है, तो ग्रेचुटी का पैसा नहीं मिल रहा है, तो ग्रुप इंश्योरेंस का पैसा नहीं मिल रहा है। तो हम कोशिश करते थे कि विभाग में समाधान निकले, नहीं निकलता था तो उन लोगों को फैसिलिटेट करते थे हाईकोर्ट वगैरह में केस करने के लिए, और समाधान हुआ भी और काफी लोगों को राहत हो गया। इसके बाद जब विशेष करके चौपारण में, अब मेरा कैरियर शुरू से ही ठीक ठाक रहा है और पूरे कैरियर में एक जगह मेरी पोस्टिंग हुई और वहां पर मेरा कैरियर को चौपट करने का कोशिश किया गया, वो है चौपारण, सामाजिक वानिकी रेंज चौपारण।
हम्म। हम्म। हम्म।
कोडरमा सोशल फॉरेस्ट्री डिवीजन में आता है। वहाँ पर एक अवैध नियुक्त सहायक वन संरक्षक को हमारा डीएफओ बना दिया गया। और वहीं से रिश्वतखोरी का प्रकरण चला रिश्वत दीजिए। विरोध किए हम कि भाई हमसे अच्छा काम कराइए आप हम जनरल सेक्रेटरी हैं यदि हम ही रिश्वत देने लगेंगे तो काम कैसे चलेगा? तो साहब का का था कि नहीं हमको भाई तो कमीशन चाहिए ही चाहिए चाहे अब जो हो जाए। और उसी टाइम से लड़ाई चालू हुई। तो कोडरमा डिवीजन में जब आए सोशल फॉरेस्ट्री में तो उसी टाइम से वो डीएफओ साहब मेरे पीछे पड़ गए। और अनाप शनाप पत्राचार करने लगे। और उसको डिफेंड करने के लिए हमको विभिन्न स्तर पर जाना पड़ा। और उसी दौरान आ, हम एनजीटी भी गए नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल जंगल के इंक्रोचमेंट का इशू लेकर के। और वनों का जो संवर्धन है विकास है वो वन कार्य नियोजना जो बनती है उसके अनुरूप कराने के लिए कि भाई जो योजना बनती है बृहद योजना एक प्रमंडल का कि इस प्रमंडल में आने वाले दस साल में क्या क्या काम होगा उस योजना के तहत काम हो अनियंत्रित अनियोजित काम ना हो। इसको लेके गए। इसके बाद नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल में एक प्रश्न उठा कि अब ranchi में मेरा आवास है मेरे आवास के आसपास बहुत कचरा उड़ करके और घर के पास जमा होता था। उसके लिए हमने पदाधिकारियों के साथ पत्राचार किया। पत्राचार का कोई नहीं नतीजा निकला। तो अल्टीमेटली नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल में ranchi का जो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट सिस्टम है उस पर सवालिया निशान उठाया और कहा कि सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट का जो काम है वो जो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स के अनुरूप नहीं हो रहे हैं। और जो सॉलिड वेस्ट का जो डंपिंग हो रहा है वहां पर भी उसका डिस्पोजल ठीक से नहीं हो रहा है। तो उस पर अभी तक केस चल रहा है नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल में। इसके अलावा एक और मुद्दा था कि आ, मैंने देखा कि शहर में नाली का निर्माण तो काफी तेजी से हो रहा है नई राजधानी बनने के बाद नया राज्य बनने के बाद लेकिन वो सारे नाली नाले को सीधे हरमू नदी में डिस्पोजल किया जा रहा था और हरमू नदी का पानी स्वर्णरेखा में जाके मिलती थी और स्वर्णरेखा नदी पर जो डैम है गेतलसूद डैम उसका पानी हमारे शहर के लोग पीते थे। तो इसको लेकर के भी मैंने एनजीटी में एप्लीकेशन डाला और उसका नतीजा है कि आज हरमू नदी पे छह सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट बने हुए हैं। इसी तरह से ऑनरेबल हाई कोर्ट में भी अपने संघीय मुद्दे पर चूंकि हम जनरल सेक्रेटरी भी रहे हैं रेंज अफसर एसोसिएशन के झारखंड के तो संघीय मुद्दे पर भी जहां जहां सरकार ने कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस का अवज्ञा करके कोई एक्शन लिया तो उसके खिलाफ सिविल रेट दायर करते रहे हैं। और अभी हाल के दिनों में आपने सुना होगा कि जैसे ऑल इंडिया सर्विसेज के जो पदाधिकारी हैं, अखिल भारतीय सेवा के पदाधिकारी, उनके प्रोटेक्शन के लिए रॉबस्ट कानून बने हुए हैं। लेकिन जो वही स्टेट सर्विसेज के पदाधिकारी हैं, इनके सुरक्षा के लिए कोई स्ट्रांग लेजिस्लेशन नहीं है और इस कारण से हम लोग अनप्रोटेक्टेड फील करते हैं।
फील करते हैं।
हाँ, फील करते हैं। तो इसके मसले को लेकर के कि भाई जब किसी ऑल इंडिया सर्विस के पदाधिकारी पर सरकार कोई एक्शन लेती है तो विद इन दो तीन महीने के अंदर में वो कैट से अपना फैसला लाते हैं और कैट निदान कर देता है। तो सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल एक्ट के तहत ये भी प्रोविजन है कि स्टेट गवर्नमेंट के रिक्वेस्ट पर सेंट्रल गवर्नमेंट जो है कैट का सैट स्टेट एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल का भी गठन कर देगा। राज्य प्रशासनिक न्यायाधिकरण के गठन के लिए पहले तो झारखंड विधानसभा में श्री विनोद सिंह विधायक जी थे, उनके माध्यम से प्रश्न उठवाया। तो उसमें उस समय के तत्कालीन माननीय मुख्यमंत्री जी ने, रघुवर दास जी थे, आश्वासन दिए थे कि तीन महीने के अंदर में स्टेट एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल का गठन कर लिया जाएगा, लेकिन हुआ नहीं। उसके बाद हम हाईकोर्ट गए। हाईकोर्ट में एक सिविल रिट पिटीशन दायर किया था, पीआईएल का पीआईएल नहीं डाले थे, इसलिए कि डर लग रहा था कि बहुत बार पीआईएल में कोर्ट का कुछ ऐसा आदेश आ जाता है कि हेवी कॉस्ट इम्पोज कर दिया जाता है और पिटिशनर को चुकाना पड़ता है। तो हमने ये डाला कि भाई हम जनरल सेक्रेटरी हैं एसोसिएशन के, हम लोगों का ग्रीवांस रिड्रेसल के लिए कोई मैकेनिज्म नहीं है, सरकार पनिश कर देती है, पनिशमेंट करती है तो रिजॉइंडर ऑर्डर भी पारित नहीं करती है। और हाई कोर्ट आने पर इतना जाम लग जाता है कि यहाँ से जजमेंट मिलना लगभग असंभव हो जाता है। तो वैसे परिस्थिति में जो कॉन्स्टिट्यूशनल व्यवस्था है, उस कॉन्स्टिट्यूशनल व्यवस्था के तहत एक्ट ऑफ पार्लियामेंट भी बना हुआ है। स्टेट एग्जीक्यूटिव का बेसिक ड्यूटी यही है कि एक्ट ऑफ लेजिस्लेशन है उसके स्पिरिट के अनुसार काम करना। तो यहाँ स्टेट एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल नहीं है, हमको गठन कर दीजिए, हम क्यों आएंगे आपके पास। प्राइमरी जब को, कोई ग्रीवांस होगा, हम हम पनिश किए जाएंगे तो सेट के पास जाएंगे। और आपको पता होगा कि हाई कोर्ट को बहुत पावर है, लेकिन जो ट्राइब्यूनल्स हैं उनको हाई कोर्ट से भी ज्यादा पावर रहता है। इसलिए कि हाई कोर्ट जो है केवल जुडिशियल रिव्यू करता है, वो देखता है कि यदि कोई निर्णय पहुंचने के लिए कोई प्रक्रिया निर्धारित है, प्रोसेस निर्धारित है, उस प्रोसेस को फॉलो किया गया तो हाई कोर्ट नॉर्मली मेरिट पर नहीं जाता है, मामले के मेरिट पर नहीं जाता है। लेकिन ट्राइब्यूनल को ट्रिमेंडस पावर है कि वहां पर एक एग्जीक्यूटिव मेंबर भी रहता है जुडिशियल मेंबर के अलावे, तो एग्जीक्यूटिव मेंबर के हैसियत आ जाने से उसमें ज्यादा पावर हो जाता है और केस के मेरिट पर भी डिसीजन देता है। तो ये बहुत स्ट्रांग ट्राइब्यूनल्स होते हैं, तो यहाँ पर ट्राइब्यूनल्स हमारा नहीं है। उसके लिए भी मैंने रिट पिटीशन फाइल किया था और ऑनरेबल हाई कोर्ट ने खुद ही इसको माना कि नहीं ये तो पीआईएल का मैटर है, और उस रिट पिटीशन को पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन में कन्वर्ट कर दिया गया है। आज भी पेंडिंग है, डिसीजन नहीं हो रहा है।
हम्म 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 हम्म
तो इस तरह से बहुत सारे मुद्दे हैं,
मुद्दे हैं जिस पर आप स्ट्रगल करते रहे हैं।
हाँ, स्ट्रगल कर रहे हैं। और ये मजदूरों का मसला आया तो मजदूरों का मसला हमको इतना अफेक्ट किया कि गरीब मजदूर आते थे हमेशा अपना दुखड़ा लेकर के कि सर खाने का पैसा नहीं है, किसी के पत्नी मर गई तो उसका श्राद्ध करने का पैसा नहीं है, आप जहां से भी करना है हम लोग को दीजिए।
हम्म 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 हम्म
तो आ, मैंने अपने अधिकारियों, सीनियर अधिकारियों को पत्राचार किया और पत्र बार बार पत्राचार करने के बाद जब समाधान नहीं निकला तो अल्टीमेटली हाई कोर्ट गए हैं।
हम्म हम्म
हाई कोर्ट गए हैं तो जो हमको इधर हाल में स्पष्टीकरण आया है सत्रह फरवरी को प्राप्त हुआ है,
हम्म हम्म
जिसमें विभाग के अवर सचिव श्री संतोष चौबे जी हैं, उनके द्वारा पूछा गया है हमसे कि आप बार बार हर मुद्दे पर न्यायालय के शरण में चले जाते हैं और आपको दो दो बार पनिश किया गया है, दंड दिया गया है, इसके बाद भी आपके आचरण में सुधार नहीं हो रहा है और सुधार होने की कोई गुंजाइश भी नजर नहीं आ रही है।
हम्म
और एक कमेटी गठित हुई थी और उस कमेटी का निर्णय है कि आपके में सुधार की कोई गुंजाइश प्रतीत नहीं हो रही है, इसलिए क्यों नहीं बिहार सेवा संहिता के नियम चौहत्तर तीन के तहत अनिवार्य सेवानिवृत्ति दे दी जाए। तो मैं ये बताना चाहूंगा कि अनिवार्य सेवानिवृत्ति देने का जो बिहार सर्विस कोड के रूल चौहत्तर में प्रोविजन है वो ये है कि नौकरी करते करते किसी सरकारी सेवक का आचरण ऐसा हो जाए कि उससे लोक हित की अपेक्षा करना बेमानी है, वो लोक हित कर ही नहीं सकता, ऐसा आचरण हो जाए तो उसको अनिवार्य सेवानिवृत्ति दे दी जाती है।
हम्म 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 हम्म
तो मैंने तो आज तक जो भी हाई कोर्ट्स में, एनजीटी में या कभी कभी एक दो बार लोकायुक्त महोदय के यहाँ भी पिटीशन डलवाया था और डाला था, वो जो हमारे रेंज अफसर जो मर गए उनकी विधवा पत्नी है, उनका पेंशन के लिए भी लोकायुक्त के यहाँ भी गए थे।
हम्म हम्म।
तो ये जो भी हमने मुद्दा उठाया है, जन व्यक्तिगत हित का तो मुद्दा मैंने उठाया ही नहीं है, हमेशा जनहित का मुद्दा उठाया है और जो कॉन्स्टिट्यूशनल व्यवस्था है उसी के पास में गए हैं।
ये लोक हित है। हम्म
और यदि कोई सरकार किसी को कोर्ट जाने से रोक देगी तो इसका मतलब कि इनडायरेक्टली कोर्ट के मामले में हस्तक्षेप हो रहा है स्टेट के द्वारा।
हम्म
तो इस पे तो
मैं यहाँ पर मैं यहाँ एक बार रोक रहा हूँ आपको। दरअसल आपने कहा कि आप हाई कोर्ट गए थे पिछले दिनों, मजदूरों का मुद्दा, कामगारों का मुद्दा लेकर आप हाई कोर्ट गए, और उसमें क्या आपने किसको किसको आरोपी बनाया?
ज़रूर। जी। हम्म।
सरकार को बनाया, सरकारी अधिकारियों को बनाया होगा? इसके बारे में थोड़ी सी बहुत संक्षेप में जानकारी आप दीजिए।
तो इस, इसमें जैसे हर स्टेट में ऑल इंडिया सर्विस के जो पदाधिकारी होते हैं, अखिल भारतीय सेवा के पदाधिकारी, उनके स्थानांतरण और पदस्थापन के लिए एक सिविल सर्विस बोर्ड होता है।
हम्म। हम्म। नहीं नहीं, आपने हाई कोर्ट में जो आ, आप गए।
बता रहे हैं, वो स्टेट में सिविल सर्विस बोर्ड होता है और सिविल सर्विस बोर्ड में मेरी जानकारी के अनुसार जो जो सदस्य होते हैं वही रेस्पॉन्सिबल होते हैं सिविल सर्विस के पोस्टिंग के लिए।
हाँ हाँ। हम्म। हम्म।
तो इसमें पोस्टिंग के लिए चीफ सेक्रेटरी रेस्पॉन्सिबल है, उनको मैंने पार्टी बनाया।
हम्म।
हमारे प्रधान मुख्य वन संरक्षक रेस्पॉन्सिबल है, उनको पार्टी बनाया।
हम्म।
फॉरेस्ट सेक्रेटरी को पार्टी बनाया।
अच्छा।
और चूंकि हमको पता चला था कि फाइल मुख्यमंत्री जी के यहाँ चली गई है और माननीय मुख्यमंत्री जी के यहाँ तीन महीने से ज्यादा तक वो पोस्टिंग का फाइल क्लियर नहीं हुआ था, तो मुख्य माननीय मुख्यमंत्री जी के यहाँ जो पदस्थापित हैं प्रधान सचिव महोदय, मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव, मैंने उनको भी पार्टी बनाया था।
हम्म। हम्म। तो उसमें अभी हम लोग बात कर रहे हैं, तो आपने जो बताया कि आपके खिलाफ में जो कार्रवाई हुई, उसमें कहीं ना कहीं पर क्या आपको लगता है कि आपने भ्रष्ट सिस्टम के खिलाफ भी आवाज उठाई? अभी पाकुड़ जिला में रेंजर के तौर पर काम करते हुए आपने सुना कि कई जगह, कई बार तो आपने मालगाड़ी तक रोक दी, मालगाड़ी में जब्त अवैध कोयले पर आपने उसका छापामारी करवाई, वो तस्करों से ऊंटों को छुड़ाया, बेचारे निर्जीव वो अबोध जो पशु होते हैं उनको बचाया आपने। क्या आप कामगारों के हित में काम करते रहे। वाकई ये मामला काफी आप आपने गंभीर तरीके से उठाया और बड़ा साहस का विषय है साहब। और जाहिर है कि आपके खिलाफ में आ, सरकार ही नहीं, अब तो लगता है कि कुछ आ, वो जो अवैध तरीके से काम करने वाले लोग हैं, जो भ्रष्ट हैं, आ, या जो हिंसक प्रवृत्ति के लोग हैं, वो लोग भी आपके पीछे पड़े होंगे। आप, ये आपके लिए चिंता का विषय नहीं लगता है?
नहीं, मैं तो अपना ड्यूटी कर रहा हूँ, हमको लेकिन एक आशंका लगती है कि अभी तक तो जिंदगी में जब तक नौकरी ज्वाइन किए हैं उस समय से अभी तक दो दो बार मेरे ऊपर जानलेवा हमले हो चुके हैं।
हम्म। अच्छा, ये ऊंटों का मसला क्या है? ऊंटों वाले मसले पर थोड़ी बात करें हम।
ऊंट का असल में पिछले महीने जनवरी में ग्यारह बारह की रात में चौदह ऊंट
हम्म। हम्म।
तस्करी करके ले जाए जा रहे थे और मेरा गोकुलपुर पाकुड़ में चेक पोस्ट है फॉरेस्ट का, वहां पर वो डिटेक्ट हुआ कि उसमें ऊंट जा रहा है और मैं तुरंत रात में गया और एक्यूज के साथ, ड्राइवर और खलासी के साथ ट्रक को ले आया, उनको लॉकअप में रखा।
हम्म। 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 हम्म।
सुबह में एफआईआर दर्ज करने गए तो वहां पर इंस्पेक्टर साहब थाना प्रभारी होते हैं पाकुड़ में, इंस्पेक्टर साहब अवकाश पर थे, उनके बदले में जो थाना प्रभारी आए थे एफआईआर लेने में आनाकानी करते रहे और अल्टीमेटली तेरह तारीख के रात में एफआईआर हो पाया।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन इस दौरान अब पुलिस के सहारे हम ऊंट को छोड़ नहीं सकते थे क्योंकि लंबे समय तक रखने से मरने की संभावना थी। तो तुरंत हमारे स्टाफ लोग उतारने लगे।
हम्म।
उतारने के दौरान प्रॉब्लम ये आई कि इतने बड़े जानवर को कोई हमारा स्टाफ देखा नहीं था, हैंडल नहीं किया था, तो जो ट्रक का ड्राइवर और खलासी था उसी के सहारे हम लोग उतारने का कोशिश मेरा स्टाफ लोग किया।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन उसी दौरान भीड़ इतनी ज्यादा हो गई कि उस भीड़ का फायदा उठा करके दोनों ड्राइवर खलासी भाग गए।
हम्म। भाग गए।
तो प्राथमिकी दर्ज हुई है इसमें।
हम्म।
इसके बाद ठीक बीस इक्कीस दिन बाद दो तीन मार्च की रात को, फरवरी की रात को पुनः एक ट्रक में ऊंट पकड़ा गया और वही प्रक्रिया हुई दूसरे दिन।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन इसमें थोड़ा नयापन ये आया कि पकड़ने के बाद हम जब रात में इन लोगों को अपने अभिरक्षा में रखे, ड्राइवर, खलासी और एक मजदूर को, तो इन तीनों को छुड़ाने के लिए कुछ लोग हमसे संपर्क किए रात में ही कि सर कुछ ले दे के छोड़ दीजिए।
हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म।
और वो लोग छोड़ा आने छुड़ाने आए तो दो आदमी हमको पैसे का ऑफर किए, तो मैंने वो बीस हजार रुपया भी उनका जब्त किया और दोनों आदमी को भी कस्टडी में ले लिया।
हम्म। हम्म। अच्छा।
और जब इनको लॉकअप में डालने जा रहे थे उसी दौरान हमको पता चला कि ये लोग आए हैं एक गाड़ी से, मारुति अर्टिगा गाड़ी से।
हम्म। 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 हम्म।
तो मारुति अर्टिगा गाड़ी में ड्राइवर और ती, तीन तीन एक चार चार आदमी और था, उनको भी मैंने कस्टडी ले लिया, कस्टडी में ले लिया।
हम्म। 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 हम्म।
तो इस प्रकार से छह तीन नौ आदमी हो गया।
हम्म।
अब नौ आदमी को कस्टडी में लिए। इसी बीच माननीय श्रीमती मेनका गांधी जी का एक संस्था है पीपुल्स फॉर एनिमल, वो देश भर में उनके स्वयंसेवक हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उनके एक स्वयंसेवक ने फोन किया कि यहाँ पर बड़े पशु तस्करी में धंधा में जो बहुत बड़े बड़े लोग लगे हुए हैं, उन लोगों से हम लोगों का संपर्क है और वो लोग आपको हेवी पैसा देने के लिए आ रहा है, तो उसको गिरफ्तारी का प्लान बनाइए।
हम्म। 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 हम्म।
हम्म
तो हम भर दिन वेट करते रहे।
हम्म।
रात में नौ बजे नेक्स्ट दिन तीन आदमी और आया छुड़ाने के लिए।
हम्म।
वो लोग सात लाख तक का ऑफ़र दिया।
हम्म।
लेकिन उनके ऑफ़र को ठुकराते हुए हम ये तीनों को भी कस्टडी में ले लिए और इनका मारुति अल्टो गाड़ी भी पकड़ा गया।
हम्म।
तो इस तरह से पंद्रह ऊँट दूसरे खेप में और एक दर्जन अपराधी पकड़ाए और उसमें से एक पशु तस्कर के बारे में माननीय श्रीमती मेनका गांधी का कहना है प्रभात खबर में आया भी था कि मोर देन वन थाउज़ेंड पशु तस्करी के केस में वो आदमी इन्वॉल्व है।
हम्म, हम्म।
तो अब इन लोगों का बेल अभी तक नहीं हुआ है। सीजीएम
मतलब वो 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 आदमी भी वो आदमी भी अभी गिरफ्त में है।
जी हाँ सर।
अच्छा अच्छा। तो अभी सीजीएम ने इसके बेल को रिजेक्ट कर दिया है।
रिजेक्ट कर दिया है।
अच्छा हाँ
और हाँ। अभी प्रिंसिपल डिस्ट्रिक्ट जज के पास में इनका बेल एप्लीकेशन पेंडिंग है।
हम्म।
और पहली खेप में जो गाड़ी पकड़ाया था उसमें तो सब लोग भाग गए ड्राइवर खलासी।
हम्म
लेकिन अभी पता चला है कि वहाँ का ट्रक ड्राइवर जो है ट्रक मालिक पहली खेप में जो गाड़ी पकड़ाया था उसका ट्रक मालिक एंटिसिपेटरी बेल अप्लाई किया है।
अच्छा।
और वो दिखा रहे हैं कि राजस्थान के भरतपुर के सरकारी हाट से हम ये ऊँट को खरीद के ला रहे थे इसलिए आईपीसी का सेक्शन 370 लागू नहीं होता है चोरी का माल नहीं है।
हम्म।
तो हम पीपी से भी गए थे कांस्टेंट संपर्क में हैं कि इन लोगों को बेल नहीं मिले क्योंकि इन लोगों को यदि बेल मिल जाता है तो ज्यों ही निकलता है सब ये सब इतना क्रूर है कि पुनः तस्करी में लग जाता है।
हम्म।
जितना बार जेल भेजिए पकड़ाएगा निकलेगा फिर जाएगा यही होता है।
हम्म।
तो जब मैंने उनका एंटिसिपेटरी बेल एप्लीकेशन देखा तो उस बेल एप्लीकेशन में भरतपुर मंडी का वो कागज़ लगाए हुए थे सेल लेटर।
हम्म।
तो इनका कहना है कि भाई हम सरकारी मंडी से परचेज किया हुआ ऊँट ले जा रहे थे हम कोई अपराध किए नहीं है। तो इसी बीच हम वो पर्ची वेरिफिकेशन के लिए व्हाट्सएप से भेजे राजस्थान। राजस्थान के पीपुल्स फॉर एनिमल वाले संस्था से और कुछ लोगों से उसका वेरिफिकेशन कराया।
संपर्क
तो वेरिफिकेशन के क्रम में जब उस पशु व्यापारी को पता चला ठेकेदार को कि उसका वाउचर का इस्तेमाल वहाँ हुआ है केस में तो वो तुरंत 24 फरवरी के डेट में वो वहाँ साइबर क्राइम थाना जैसलमेर में जयपुर में एफआईआर करा, कराता है कि मेरा रसीद बुक लॉस्ट हो गया है।
हम्म। अच्छा।
वही लॉस्ट रसीद बुक यहाँ इस्तेमाल हुआ है।
इस्तेमाल हुआ।
हाँ। इसमें यह भी अहम बात है कि देश में जो हमारा कैमल पॉपुलेशन है वो काफी तेजी से घट रहा है। 2012 से 2019 के बीच में जो ऊंट हैं उनकी संख्या पूरे देश में 43 परसेंट माइनस हो गई है। और यही स्थिति रहा तो 10 साल में तो पूरा ऊंट गायब हो जाएगा। तो ऊंट जो रेगिस्तान के पारिस्थितिक तंत्र के बहुत ही महत्वपूर्ण घटक हैं, यदि ये गायब हो गए तो क्या हसर होगा इसका अंदाजा आप लगा सकते हैं।
हम्म हम्म हम्म
और इसलिए राजस्थान सरकार ने 2014 में ऊंटों को राजकीय पशु का दर्जा दिया है
हम्म हम्म हम्म
और इनके स्लॉटर और एक्सपोर्ट पर बैन लगा दिया है।
बैन लगा दिया है।
हाँ, स्लॉटरिंग पर भी बैन है और उसके एक्सपोर्ट पर भी बैन है।
हम्म
एक्सपोर्ट का डिफिनीशन वहाँ Rajasthan camel prohibition of slaughtering and export act है 2015 का, उसको राष्ट्रपति महोदय के अनुमोदन से गजट में प्रकाशित किया गया है।
हम्म
और उसमें एक्सपोर्ट का मतलब है कि आउट ऑफ राजस्थान ले जाना एक्सपोर्ट है।
प्रकाशित किया गया था। हम्म
और उसमें एग्जेम्पशन दिया गया है कि फॉर शॉर्ट पीरियड वो केवल टेम्पोररी माइग्रेशन हो सकता है और वही माइग्रेशन जो है अलाउड है डीएम के आदेश से और वो केवल नेबरिंग स्टेट में।
हम्म हम्म ओ हम्म अच्छा। हम्म हम्म
तो प्रश्न यह है कि झारखंड जो है नेबरिंग स्टेट तो नहीं है,
इतनी दूर लाना नहीं है।
तो यहाँ पर यदि एक्सपोर्ट होके आ गया है तो इटसेल्फ क्राइम है और वहां दो साल से लेके दस साल तक सजा का प्रोविजन है वहां।
हम्म ये तो अपने आप हम्म हम्म हम्म
तो इस संबंध में मैंने एसपी साहब से भी रिक्वेस्ट किया है
हम्म हम्म हम्म
कि ये जो bail petition, anticipatory bail petition truck मालिक का जो दायर हुआ है और उसमें वो कागज दिखाए हैं कि ऊंट का खरीदारी करके लाए हैं, उस कागज का प्लस वो जो रसीद गुम होने का सनहा दर्ज कराया गया है जिसकी फोटोकॉपी हमको मिली है, इसका सत्यापन वहां के पुलिस से करा लें।
हम्म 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 हम्म
और साथ ही चूंकि राजस्थान के राजकीय पशु कैमल को, ऊंट को एक्सपोर्ट करके वहां के कानून के विरोध में एक्सपोर्ट करके यहाँ लाया गया है, इसलिए वहां भी अपने स्तर से वहां एफआईआर करने के लिए आ, सूचित किया जाए वहां के तत्काल एसपी साहब को।
हम्म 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 हम्म, सही है। तो एक बात तो बहुत स्पष्ट हुई कि आप आ, कई ऐसे मसलों पर संघर्ष करते रहे हैं जो व्यक्तिगत नहीं, किसी का व्यक्तिगत ना होकर वो जनहित का मामला है या इन या जीवों के संरक्षण का मामला है या फिर भ्रष्टाचार के खिलाफ, आम जनजीवन में भ्रष्टाचार के खिलाफ आपने आवाज उठाई है। इस तरह के मसलों को लेकर जो कार्रवाई आपने संभव हुआ है, आपने तो कटघरे में ला, ला खड़ा किया राज्य सरकार को भी। बहुत सारी चीजें जो है, जाहिर है कि इसका असर तो आप पर पड़ रहा होगा और विभागीय स्तर से आप पर कार्रवाई तो शुरू हुई है। आ, अब क्या लगता है, अब आप इसको जो आप पर जो कार्रवाई हुई है, आप पर जो कार्रवाई हो रही है, उसके खिलाफ आप क्या करें, करेंगे साहब? आप कैसे बचाव करेंगे अपना? ये अपने आप में बहुत चिंताजनक बात है।
देखिए, चिंताजनक मेरे लिए कम है।
अच्छा।
चिंता और दुर्भाग्यपूर्ण बात सरकार के लिए है कि सरकार का गठन आम जनता के लिए होता है और कोई भी पॉलिटिकल पार्टी का मुख्यमंत्री हो, संविधान और कानून के तहत सबके साथ शुद्ध अंतःकरण से न्याय देने की बात होती है।
हम्म।
तो हम तो माननीय मुख्यमंत्री जी से यही प्रे करेंगे कि मेरे बारे में जो भी आप निर्णय लें वो भारत संविधान और उसके तहत बनाए गए कानून के तहत वो शुद्ध अंतःकरण से निर्णय लें।
हम्म। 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 हम्म।
तो यदि निर्णय शुद्ध अंतःकरण से होने लगेंगे तो हमको कोई डर नहीं है, कोई भय नहीं है और हमको न्याय मिलेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
क्योंकि मेरा मानना है कि और इसमें एक चीज और बता दें कि ये मसला, ये एक सरकारी सेवक सरकार के खिलाफ कोर्ट आ सकता है कि नहीं, यही मुद्दा इस स्पष्टीकरण का भी है कि सरकार के खिलाफ आप क्यों चले गए, कोर्ट में क्यों चले गए।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल में यही बात उठी थी कि सरकार के खिलाफ आप कैसे खड़ा है। सरकार ने लिखित ऑब्जेक्शन डा, डाला था, उस ऑब्जेक्शन का मैंने जवाब दिया था और उस जवाब के आलोक में नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल ने माननीय सुप्रीम कोर्ट के आदेश का हवाला देकर के बिल्कुल स्पष्ट किया था कि right to judicial remedy for redressal of either public और private grievance is a constitutional right है। ये मिला हुआ है सब्जेक्ट्स ऑफ इंडिया को, इस देश के हर नागरिक को मिला हुआ है और नागरिक को ही नहीं, इस देश में रहने वाले हर व्यक्ति को या जीव जंतु को भी मिला हुआ है, गैर नागरिक को भी मिला हुआ है। और ये जो पशुओं का मामला है वो गैर नागरिक हैं, तो राइट टू जुडिशियल रेमेडी जो है ये केवल हमको नहीं मिले हुए हैं
हाँ। हम्म,
और जो देश में रहता है सबको मिला हुआ है। इवन पशु पक्षी जो हैं
हम्म,
उनको भी क्रूरता रहित वातावरण में स्वच्छंद रूप से विचरण करने का और स्वस्थ और हेल्दी बिना तनाव के, दबाव के, टेंशन के जीवन जीने का हक है, सबको हक है। और उस हक के लिए यदि कोई आगे आता है तो चाहे वो सरकारी सेवक हो चाहे गैर सरकारी सेवक हो, कोर्ट इसमें भेदभाव नहीं करेगा। ये ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का हवाला दे करके नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल ने होल्ड किया था। अब ये प्रश्न है कि यदि सरकार के जो हमारे पदाधिकारी हैं कुछ सचिवालय में बैठे हुए हैं, वो समझते हैं या तो उनको समझ नहीं है या समझ है तो उसमें सही तथ्य को छुपा करके हमको पनिश कराना चाहते हैं। लेकिन चूंकि हमको पूरा पूरा स्पष्टीकरण तो एक पन्ने का मिला है।
हम्म।
उसमें अनुलग्नक जो लिखे गए हैं कि अनुलग्नक जो जांच रिपोर्ट मेरे खिलाफ जांच गठित हुई थी उसकी जांच रिपोर्ट की प्रति मुझे नहीं मिली है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसको जांच रिपोर्ट की प्रति मिलती है तो सरकार को हम सारा तथ्य सामने रखेंगे और हम कोशिश कोशिश करेंगे कि हमको सरकार से ही न्याय मिल जाए, कोर्ट जाना ना पड़े।
हम्म। हम्म। न्याय मिल जाए, नहीं जाना पड़े।
और यदि हमको एग्जीक्यूटिव से न्याय नहीं मिलता है तो जुडिशियरी के शरण में तो जाना ही पड़ेगा।
तो हम्म। हम्म। जाना ही पड़ेगा। तो अभी आप लोग जो अनिल जी की बातें सुन रहे थे और अंत अंत में जो बातें, जो हिस्सा जो उन्होंने बयां किया, वो अपने आप में इसलिए भी इंटरेस्टिंग हो सकता है कि आज जहां सरकार ही नहीं बल्कि हमारी न्यायपालिका को पर सवाल उठाए जा रहे हैं। अभी हालिया बयान आया है आपको पूर्व मुख्य न्यायाधीश का, भारत के सुप्रीम कोर्ट के पूर्व मुख्य न्यायाधीश का, जिसमें उन्होंने ये बयान उठाया कि आ, कैसे आ, सुप्रीम कोर्ट तक को उन्होंने घेरे में लिया न्याय को लेकर कि न्याय नहीं मिल सकता है, नहीं मिल रहा है। इसके बावजूद अनिल सिंह जैसे व्यक्ति आ, जो लगातार तनाव में रहे होंगे, हमेशा दबाव में रहते हैं, आ, अनिल सिंह जैसा व्यक्ति जो आज भी कोर्ट पर आस्था जताता है और इस तरह की कि ये इस ये हौसला तभी आ सकता है साहब जब आपके अंदर पूरा पूरी मजबूती के साथ सच के साथ खड़े होने की निष्ठा हो। और ये बात आ, पिछले एक दशक से आप आ, हम हम लोग देखते रहे हैं अनिल सिंह की के पूरे व्यक्तित्व को, उनके कामकाज के आ, आ, स्टाइल स्टाइल जो है उसको हम लोग देखते रहे। तो अनिल सिंह अनिल जी अगर अंत में कुछ कहना चाहते हैं तो अनिल जी से हम लोग बहुत संक्षेप में कुछ पंक्तियों में उनकी बातें सुनकर और इस कार्यक्रम को यहाँ समा, समाप्त करेंगे। अनिल जी आप कुछ कहना चाहते हैं?
हाँ, कहना यह चाहते हैं कि विशेष करके पशुओं को क्रूरता से बचाने के लिए राज्य में जो संस्थाएं हैं वो ठीक से काम नहीं कर रही हैं।
जी। हम्म। हम्म हम्म।
राज्य में जीव जंतु कल्याण बोर्ड का गठन हुआ है, लेकिन आप यदि जाएंगे जीव जंतु कल्याण बोर्ड के ऑफिस के सामने तो एक बोर्ड तक नहीं दिखाई देगा कि जीव जंतु कल्याण बोर्ड कहाँ है बिल्डिंग पर।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसका जीव जंतु कल्याण बोर्ड का वेबसाइट तक नहीं है जहां पर कोई नागरिक उससे संबंधित कोई शिकायत करना हो या कोई हेल्पलाइन नंबर नहीं है।
हम्म। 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 हम्म।
तीसरा, हर जिले में जीव जंतु कल्याण बोर्ड की तरफ से जिला पशु क्रूरता निवारण समिति बनाई गई है और इस समिति में जिले के जो कार्यपालिका के सबसे महत्वपूर्ण और प्रभावशाली व्यक्ति होते हैं, पदाधिकारी होते हैं, डीसी होते हैं, एसपी साहब होते हैं और डिविजनल फॉरेस्ट ऑफिसर होते हैं।
हम्म हम्म हम्म। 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 हम्म।
ये तीनों ऑल इंडिया सर्विस के पदाधिकारी होते हैं और इनका कंडक्ट रूल इनको मजबूर करता है कि सुपर अपने आचरण में और व्यवहार में सुपरमेसी ऑफ़ कॉन्स्टिट्यूशन को अपहोल्ड करेंगे। लेकिन इसके बावजूद भी ज़िले में ये संस्थाएँ ठीक से काम नहीं कर पा रही हैं। और यहाँ ऐसा इकोसिस्टम बन गया है कि जो कोई व्यक्ति पशुओं को क्रूरता से बचाने का प्रयास करेगा उसी पर सारा लोड आ जाएगा। और उसका जीता जागता उदाहरण अभी मैं हूँ मैंने पकड़ा है। अभी तक आ, ये संस्थाएँ सक्रिय नहीं है। तो ज़िले में जो पशु क्रूरता निवारण समिति बनी हुई है इसमें ज़िले के कार्यपालिका के सबसे ताकतवर लोग बैठे हुए हैं। डीसी साहब हैं एसपी साहब हैं डीएफओ साहब हैं जो अखिल भारतीय सेवा के पदाधिकारी होते हैं और अखिल भारतीय आचार नियमावली जो बनी हुई है उसमें साफ़ लिखा हुआ है कि ये लोग अपने आचरण और व्यवहार में ये सुप्रीम कोर्ट की और संविधान की सुपरमेसी को बरकरार रखेंगे। तो संविधान की सुपरमेसी को बरकरार रखने वाले पदाधिकारी होने के बावजूद भी ये जो पशुओं के प्रति क्रूरता के निवारण के बारे में जो ये कमेटी बनी हुई है सक्रिय रूप से काम नहीं कर रही है उसका नतीजा ये है कि जो कोई पशुओं को क्रूरता से बचाने के लिए आगे आता है सारा लोड उसी पर डाल दिया जाता है। उसके जीता जा, जागता उदाहरण मैं स्वयं हूँ कि पशुओं को खाना पीना खिलाने से लेकर के और उनके दवा दारू का खर्च फ़िलहाल व्यक्तिगत रूप से हमें वहन करना पड़ रहा है। और ज़िले में यह संस्थाएँ प्रॉपर ढंग से काम नहीं कर पा रही हैं। तो ये मेरी सरकार से और माननीय मुख्यमंत्री जी से गुजारिश है कि इन संस्थाओं को सक्रिय करें इनको फंड उपलब्ध कराएँ ताकि ज़रूरत के समय ये पशुओं को क्रूरता से बचाया जा सके।
हम्म, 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 तो अनिल जी की बातें आप लोगों ने सुनी और हमें लगता है कि ये मैसेज सरकारी अधिकारियों सरकारी तंत्र तक भी पहुंचेगा पहुँचा होगा और इसके साथ ही हम आज के इस कार्यक्रम का समापन यही करते हैं। अनिल जी को हम बहुत आभारी हैं कि उन्होंने इतना वक्त निकाला और हम खास तौर पर आपको ये बताना चाहेंगे कि अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अब तक तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो पर को आप शेयर करें, उसको लाइक करें और अब तक ये जो चैनल को सब्सक्राइब करने का जो मसला है इसको लेकर कोई संदेह ना रखें, इसमें कोई भुगतान आपको नहीं करना पड़ता है, ये पूरी तरह से निःशुल्क है। और अब हम इस कार्यक्रम का विदा से विदा लेते हैं और अनिल जी के प्रति आभार व्यक्त करते हुए आप दर्शकों का भी बहुत आभार। नमस्कार, जोहार।